Hello friends, welcome to Sagar English classes. Sagar English classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग सीखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ में जो एक चैप्टर थर्ड आता है, Journey to the end of the earth, मतलब पृथ्वी के अंत तक की जो है यात्रा। ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग इसके शॉर्ट आंसर्स और लॉन्ग आंसर्स के बारे में बात करेंगे, किस प्रकार से हमें इस चैप्टर के शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर को राइट करना है। इसके आथर हैं Tishani Doshi और, और इसको जो है बोर्ड एग्ज़ाम में हो सकता है क्वेश्चंस पूछ लिए जाएं, तो आप लोग इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए पहले स्टार्ट कर लेते हैं इसके short answer type questions के बारे में। तो इसके short answer type questions में देखिए जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ये फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, how do geological phenomena help us to know about the history of human kind. देखिए इसका मतलब है कि जो ह्यूमन काइंड है, मानव जाति का इतिहास कह लीजिए, हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन काइंड, ठीक है, वो मानव जाति के इतिहास के बारे में, ठीक है, जानने के लिए जो भूवैज्ञानिक घटनाएं हैं, कौन सी, जियोलॉजिकल फिनोमिना यानी भूवैज्ञानिक घटनाएं, वो किस प्रकार से हमारी मदद करती हैं, हेल्प करती हैं। ठीक है, क्योंकि भूवैज्ञानिक घटनाओं के बारे में जो है जानने के लिए, जो है मानव जाति के बारे में जानने के लिए या मानव जाति के इतिहास के बारे में जानने के लिए जो भूवैज्ञानिक घटनाएं हैं वो हमारे लिए बहुत बड़ी मददगार हैं। तो कैसे मददगार हैं, तो चलिए देख लेते हैं इसके बारे में क्या इसका आंसर है कि geological phenomena give us understanding of where we have come from and where we could possibly be heading. They help us to understand about the folds and sheets, ozone and carbon, evolution and extinction. क्या बोला गया है कि जो जियोलॉजिकल फिनोमिना है, भूवैज्ञानिक घटनाएं हैं, वो गिव अस अंडरस्टैंडिंग, वो हमें एक समझ देती हैं, हमें हमारी समझ को विकसित करती हैं। किस चीज़ के बारे में, कि of where we have come from, कि हम लोग कहाँ से आए हैं, and where we could possibly be heading, और हम किस चीज़ की ओर अग्रसर हो रहे हैं, अर्थात हम किस ओर बढ़ रहे हैं। ठीक है, they help us to understand about the folds, और वे जो वैज्ञानिक, सॉरी भूवैज्ञानिक जो घटनाएं हैं वो भी इस चीज़ में हमारी मदद करती हैं टू अंडरस्टैंड, कि समझने में, किस चीज़ को समझने में, about the folds and sheets. देखिए फोल्ड्स और सीट्स का मतलब होता है <clears throat> वलय और फलक। क्या होता है, वलय और फलक। और ओजोन एंड कार्बन की जो ये भूवैज्ञानिक घटनाएँ हैं, ये हमें वलय और फलक के बारे में समझने में मदद करती हैं और ओजोन और कार्बन के बारे में समझने में मदद करती हैं एंड इवोल्यूशन एंड एक्सटिंक्शन अर्थात विकास और विनाश, क्योंकि इवोल्यूशन का मतलब होता है विकास और एक्सटिंक्शन का मतलब होता है विनाश, ठीक है। तो विकास और विनाश के बारे में भी हमारी समझ को विकसित करती हैं। कौन सी चीज़ें? जियोलॉजिकल फिनोमिना अर्थात भूवैज्ञानिक घटनाएँ। तो फ्रेंड्स, ये तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। अब देख लेते हैं सेकेंड क्वेश्चन को। तो सेकेंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, Who was Geoff Green, what did he offer to the students. Geoff Green कौन था और उसने स्टूडेंट्स को क्या दिया, यानी छात्रों को क्या दिया, क्या ऑफर किया। तो देखिए इसका जो आंसर है कि Geoff Green was a Canadian. जो जियोफ ग्रीन था वो एक कनाडा का रहने वाला व्यक्ति था, कनाडियन था कह लीजिए। He took high school students on the journey of Antarctica under the programme Students on Ice from Madras. क्या किया उसने? हाई स्कूल के छात्रों को, he took high school students, वो हाई स्कूल के छात्रों को ले गया। कहाँ पर ले गया? On the journey of Antarctica, यानी अंटार्कटिका की यात्रा पर लेके गया, ठीक है। और किस प्रोग्राम के तहत लेकर गया? तो under the programme Students on Ice, एक प्रोग्राम चलाया स्टूडेंट्स ऑन आइस, और इसी प्रोग्राम के तहत जो है मद्रास से जो है कक्षा दस के छात्रों को एक यात्रा पर ले गया। और वो कहाँ की यात्रा थी? अंटार्कटिका की। किसकी? अंटार्कटिका की, ठीक है। They could visibly all glaciers retreating and ice shelves collapsing there. जो स्टूडेंट्स थे वे क्या कर सकते थे? They could visibly, वो देख सकते थे, ऑल ग्लेशियर्स मतलब सभी जो ग्लेशियर्स थी, हिमानियाँ थीं, उन हिमानियों को अपनी आँखों से रिट्रीटिंग अर्थात आगे की ओर खिसकते हुए, ठीक है, यानी खिसकते हुए देख सकते थे। और जो आइस शेल्फ्स थे, मतलब आइस माने होता है बर्फ, यानी हिम जिसको बोलते हैं, हिमखंडों को, ठीक है। और कोलैप्सिंग का मतलब होता है टूटते हुए, अर्थात हिमखंडों को टूटते हुए और हिमानु हिमानियों को आगे की ओर खिसकते हुए बच्चे अपनी आँखों से देख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो हमारा थर्ड आ रहा है, इसमें कहा गया है how did the writer feel, how did the writer feel on reaching Antarctica and why. कि राइटर ने uh, कैसा फील किया, कैसा महसूस किया ऑन रीचिंग अंटार्कटिका, अंटार्कटिका में पहुँचने पर लेखक ने कैसा महसूस किया या लेखिका ने कैसा महसूस किया, एंड why और क्यों, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो इसका आंसर लिखा गया है ऑन रीचिंग द अंटार्कटिका, <clears throat> मतलब अंटार्कटिका में पहुँचने पर, the writer felt relief, means लेखिका को थोड़ा सा रिलीफ, सांत्वना महसूस हुई, ठीक है। To see its expansive white landscape. To see का मतलब होता है देख कर, किस चीज़ को देख करके, इसकी जो एक्सपेंसिव थी बहुत विस्तृत, और वाइट लैंडस्केप का मतलब होता है सफ़ेद भूदृश्य, यानी इसके सफ़ेद भूदृश्य को देखकर, काफ़ी दूर दूर तक इसके सफ़ेद भूदृश्य को देखकर, ठीक है। एंड कंटिन्यूअस ब्लू हॉरिजन, और कंटिन्यूअस का मतलब होता है लगातार दूर तक दिखाई पड़ने वाला नीला क्षैतिज। कैसा? ब्लू हॉरिजन, नीला क्षैतिज। ये सब देख करके जो लेखिका थी उसको थोड़ा सा रिलीफ मिला, थोड़ा सा राहत मिली। She also felt great wonder at the immensity, its isolation and mainly at how could you have been a time when India and Antarctica were a part of the same land mass. क्या बोला गया है? She also felt great wonder, उसको बहुत बड़ा आश्चर्य भी हुआ। किस चीज़ पर? एट the immensity, यानी विशालता पर। किस पर? विशालता पर। और इसकी आइसोलेशन का मतलब होता है विलगता, विलगता पर, ठीक है। And mainly at how could you have been a time, और यह सोच करके मुख्यतया इस बात को समझ करके कि वह किस प्रकार का समय रहा होगा, व्हेन इंडिया एंड अंटार्कटिका, कि जब भारत और Antarctica were a part of the same land mass, जब भारत और अंटार्कटिका एक ही भूखंड के भाग थे। इन चीज़ों को देखने पर बहुत बड़ा क्या होता है? आश्चर्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो इसका आ रहा है, इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है। Describe the writer's feeling after he had spent two weeks in Antarctica. जब लेखिका ने दो सप्ताह बिता दिए कहाँ? अंटार्कटिका में, तो दो सप्ताह बिताने के बाद उसकी फीलिंग्स क्या थीं, उसकी भावनाएँ क्या थीं लेखिका की। देखिए यहाँ पे इसका जो आंसर है, following were the writer's feelings after she had spent two weeks in the Antarctica, यानी अंटार्कटिका में दो सप्ताह बिताने के बाद लेखिका की जो फीलिंग्स थीं वो निम्नलिखित थीं, भावनाएँ जो निम्नलिखित थीं, कौन-कौन सी भावनाएँ थीं। She wondered about the beauty of balance in play on our earth. देखिए पहला क्या बोला गया है कि अपनी पृथ्वी पर सौंदर्य के संतुलन को देखकर बड़ा आश्चर्य हुआ। पहली बात तो किस पर आश्चर्य हुआ, जो लेखिका थी उसने किस चीज़ पे वंडर किया, आश्चर्य किया, about the beauty of balance in play on our earth, कि अपनी पृथ्वी पर सौंदर्य का जो ब्यूटी का जो बैलेंस था, संतुलन था, उसको देख करके बड़ा ही आश्चर्य हुआ। नेक्स्ट सेकेंड पॉइंट क्या है, How would it be if Antarctica were to become the warm place that it once used to be. How would it be, कैसा होगा यदि अंटार्कटिका एक गर्म स्थान बन जाए, वार्म प्लेस, जैसा कि वो पहले कभी था। ठीक है, नेक्स्ट इसका जो थर्ड विचार आया था वो कौन सा था कि will we be around to see it or would we have gone the way of the dinosaurs and other animals of that time. क्या इसका मतलब है कि क्या तब हम इसको देखने के लिए जीवित रहेंगे या फिर हम भी डायनासोर व उस समय के अन्य जंतुओं के रास्ते पर चल पड़ेंगे। भाई जैसे डायनासोर क्या हो गए, गायब हो गए, विलुप्त हो गए, तो अगर ये भी पहले की तरह गर्म हो जाएगी अंटार्कटिका तो ये हम लोग भी क्या होंगे भाई, उसी तरह धीरे धीरे विलुप्त हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे, मर जाएंगे। तो क्या हम, हमारी स्थिति पहले जैसी रहेगी या फिर हम भी डायनासोर्स और उस समय पर रहने वाले जो अन्य जंतु थे उन्हीं के मार्ग हम भी चल पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो फोर्थ आ रहा है इसमें कह रहा है why has the students on ice programme been so successful, कि जो ये प्रोग्राम था स्टूडेंट्स ऑन आइस ये इतना सक्सेसफुल क्यों रहा, सफल क्यों रहा। तो इसका जो आंसर देखिए, the programme students on ice became successful because students could visibly glaciers retreating and ice shelves collapsing in this program without being affected by the South Pole, while it is impossible to reach it without affected by it. क्या बोला गया है कि जो प्रोग्राम था, कार्यक्रम जो था, कौन सा, स्टूडेंट्स ऑन आइस, ये बिकेम सक्सेसफुल, बड़ा सफल रहा। क्यों सफल रहा? Because, क्योंकि स्टूडेंट्स could visibly, क्योंकि जो स्टूडेंट्स थे वो देख सकते थे किस चीज़ को, ग्लेशियर्स को, हिमानियों को। कैसे देख सकते थे? रिट्रीटिंग, मतलब आगे की ओर खिसकते हुए, और आइस शेल्फ्स कोलैप्सिंग, जो बर्फ़ के टुकड़े थे कह लीजिए, हिमखंड थे, उनको टूटते हुए देख सकते थे। इन this programme, इस प्रोग्राम में, without being affected by the south pole. South pole क्या होता है आप सभी को पता होगा, क्या होता है? दक्षिण जो बिंदु होता है, क्या होता है? दक्षिण बिंदु। उस दक्षिण बिंदु को, ठीक है, या दक्षिणी ध्रुव भी कह सकते हो इसको, कि दक्षिणी ध्रुव के जो है बिना अफेक्टेड हुए, दक्षिणी ध्रुव से बिना प्रभावित हुए, वे जो है इस चीज़ को देख सकते थे। कौन सी चीज़ को? कि हिमानियों को आगे की ओर खिसकते हुए और हिमखंडों को टूटते हुए देख सकते थे। किस माध्यम से? इस प्रोग्राम के माध्यम से, जिस प्रोग्राम का नाम था स्टूडेंट्स ऑन आइस। और कैसे देख सकते थे? Without being affected by the south pole, दक्षिणी ध्रुव से थोड़ा सा भी बिना प्रभावित हुए। While it was it is impossible, जबकि ये बात तो इम्पॉसिबल है, असंभव है, टू रीच it, यहाँ तक पहुँच पाना, विदाउट अफेक्टेड बाय it, कि हम दक्षिणी ध्रुव से थोड़ा सा भी प्रभावित ना हों और हम वहाँ तक पहुँच जाएं, है ना, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर अगला है, why is Antarctica the ideal place to study that small changes in environment can have far reaching effects. इसका देखिए क्या मतलब है कि जो अंटार्कटिका है एक ऐसा आदर्श स्थान क्यों है, आइडियल प्लेस क्यों है, जहां हम अध्ययन कर सकते हैं कि पर्यावरण में छोटे परिवर्तन दूरगामी प्रभाव दिखा सकते हैं। भाई जो इन्वायरमेंट है, पर्यावरण है, उसमें जो स्मॉल चेंजेस होते हैं, छोटे-छोटे परिवर्तन होते हैं, वो भी क्या कर सकते हैं, हैव फार रीचिंग इफेक्ट, वो भी बड़े-बड़े जो है प्रभाव डाल सकते हैं। पर्यावरण में छोटे-छोटे परिवर्तन भी बहुत दूरगामी प्रभाव, बहुत बड़े-बड़े प्रभाव डाल सकते हैं। तो ये कैसे पॉसिबल है? देखिए यहाँ पे आंसर है कि Antarctica because of her simple ecosystem and lack of biodiversity is the ideal place to study that small changes in environment can have far reaching effects. देखिए यहाँ पे क्या बोला गया कि अंटार्कटिका जो है because of her simple ecosystem, यानी अपनी <clears throat> सरल कह लीजिए या साधारण कह लीजिए पारिस्थितिकी जो प्रणाली होती है, इकोसिस्टम जो होता है, है ना, उसके कारण, और लैक ऑफ बायोडाइवर्सिटी, लैक का मतलब होता है कमी, किसकी कमी? बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी होता है जैव विविधता, अर्थात अपनी सरल पारिस्थितिकी प्रणाली के कारण और जैव विविधता की जो है कमी के कारण। ठीक है, क्या है, is is the ideal place, ये एक ऐसा स्थान है जो बड़ा ही आदर्श स्थान बन गया है। कैसा जो है आदर्श स्थान बन गया है, किस चीज़ के लिए? टू स्टडी, यानी अध्ययन करने के लिए कि जो स्मॉल चेंजेस हैं, छोटे-छोटे परिवर्तन हैं इन एनवायरनमेंट, पर्यावरण में, वो can have far reaching effects, वो भी क्या है, बहुत दूरगामी प्रभाव दिखा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि how long have the human civilization been around, कि कितने लंबे समय से इस पृथ्वी पर ह्यूमन सिविलाइजेशन, मानव सभ्यता रह रही है, और what is the human impact on earth and its resources, और मानव का प्रभाव क्या है इस पर, पृथ्वी पर मानव का प्रभाव क्या है और इसके रिसोर्सेज क्या हैं, इसके संसाधन क्या हैं। ऐसा कह लीजिए कि कितने समय से मानव सभ्यता पृथ्वी पर आई है और पृथ्वी और इसके संसाधनों पर मानव का क्या प्रभाव पड़ा है, भाई मानव ने क्या-क्या पृथ्वी पर किया है, इसके संसाधनों पर क्या-क्या किया है। तो देखिए इसका आंसर है कि human civilization has has been around only for twelve thousand years, लगभग बारह हज़ार वर्षों से ही सिर्फ इस पृथ्वी पर मानव सभ्यता रह रही है। Man has managed to have dominance over nature with village, town, cities and mega cities, कि आदमी ने किस किस चीज़ का प्रबंधन किया है। देखिए आदमी ने प्रबंध किया है प्रकृति पर अपना प्रभुत्व पाने के लिए गाँवों के द्वारा, भाई विलेज बना लिए, टाउन्स नगर कस्बे बना लिए, सिटीज़ शहर बना लिए, मेगा सिटीज़ महानगर बना लिए, है ना, इन सभी चीज़ों का सहारा लिया इस पर अपना प्रभुत्व जमाने के लिए। The rapid increase in human population, जैसे तेज गति से ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ती गई, जनसंख्या बढ़ती गई, हैज़ लेफ्ट मैन Battling with other species for limited resources. तो आदमी ने क्या किया कि भाई जब मानव जनसंख्या में जैसे जैसे वृद्धि होती गई वैसे वैसे सीमित संसाधनों के लिए अन्य प्रजातियों से संघर्ष अपरिहार्य कर दिया गया है। मतलब जैसे मानव जनसंख्या बढ़ती गई तो जो अन्य संसाधन थे उनको क्या किया गया, लिमिटेड कर दिया गया। फिर क्या है, he has used all fossil fuels creating a blanket of carbon dioxide around the world. क्या कहा कि जो मानव ने जो फॉसिल फ्यूल्स थे, जीवाश्म ईंधन थे, उनको पूरी तरह से उपयोग कर विश्व के चारों ओर कार्बन डाइऑक्साइड की चादर तान दी है। क्या तान दिया? ब्लैंकेट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कार्बन डाइऑक्साइड की चादर को चारों तरफ तान दिया है। किस चीज़ को? फ्यूजल, फॉसिल फ्यूल्स जो होते हैं, जीवाश्म ईंधन को, उनको पूरी तरह से प्रयोग कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आ रहा है ये कह रहा है कि what did Geoff Green get tired of and why, what did he switch over to, how long has he been running this program. तो देखिए इसका मतलब क्या है कि जियोफ ग्रीन जो थे वो किस चीज़ से boring, get tired of, tired of का मतलब होता है परेशान हो जाना या ऊब जाना, कि जो जियोफ ग्रीन थे वो किस चीज़ से ऊब गए थे, परेशान हो गए थे। और what did he switch over to, और उन्होंने जो है किस चीज़ की ओर अपना जो है अपना परिवर्तन किया, या ऐसा कह लीजिए कि उसने क्या परिवर्तन किया, ठीक है, और कितने समय से वह ये कार्यक्रम चला रहा है, ठीक है, कितने समय से, हाउ लॉन्ग कह लीजिए, कितने समय से वह इस कार्यक्रम को चला रहा है। तो इसका देखिए जो आंसर है कि Geoff Green gets tired of creating celebrities and retired. Retired का मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है कि जो जियोफ ग्रीन थे वो प्रसिद्ध व्यक्तियों को लाने में, किस चीज़ में, सेलिब्रिटीज़, जो प्रसिद्ध लोग होते थे उनको हम लोग क्या बोलते हैं, सेलिब्रिटीज़, यानी सेलिब्रिटीज़ को लाने में और रिटायर, रिटायर का मतलब होता है ले जाने में, ठीक है, ये लाने और ले जाने से थक हो, थक चुका था। They could only give back in a limited way, इसलिए उसने अवकाश ले लिया था। क्या कर लिया था? अवकाश ले लिया था। और he switched over to the high school students, और उसने क्या किया था, उसने बदलाव किया और हाई स्कूल के छात्रों की ओर मुड़ गया। सोचा कि भाई सेलिब्रिटीज़ को लाना तो हमेशा लाते हैं, जो प्रसिद्ध लोग हैं उनको तो हमेशा लाते हैं, चलो ऐसा करें हाई स्कूल के स्टूडेंट्स के स्टूडेंट्स को लेकर आया जाए। He has been running this program for six years now, और वो इस प्रोग्राम को uh, पिछले छः वर्षों से चला रहा है। तो फ्रेंड्स ये तो हमारे short answer type questions इस चैप्टर के हो गए हैं। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में हम इसके लॉन्ग आंसर प्रोवाइड करा देंगे, तब तक आप लोग इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए। Okay students, thank you, thanks for watching this video.